अस्सलाम वालेकुम, welcome to kitchen studio. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सर्दियों की ख़ास डिश यानी मछली का सालन। तो उसके लिए जो जिन जिन चीज़ों की मसालों की ज़रूरत है वो मैं आपको बताती हूँ। ये हमारी मछली है, ये तकरीबन 1.5 किलो है और इसे मैंने धोने से पहले नमक लगा के रख दिया था और तकरीबन घंटे बाद उसको मैंने धोया तो उसकी लेस वगैरह निकल गई। फिर इसको मैंने एक छन्नी में डाल दिया ताकि इसका पानी सारा ड्राई हो जाए। तो हाँ जी, ये है लहसुन और प्याज का पेस्ट। इसमें मैंने 2 बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं और तकरीबन 1.5 लहसुन लिया है जो मैंने उसको छीला है, जो पोथी होती है लहसुन की। और ये 1 टेबल स्पून नमक है, 2 टेबल स्पून मिर्च है और 1 टेबल स्पून पिसा हुआ धनिया है और 1 ही टेबल स्पून मैंने इसमें पिसा हुआ गरम मसाला है और ये भी 1 टेबल स्पून मेथी दाना है और 1 टेबल स्पून, क्योंकि मछली ज़्यादा है तो 1 टेबल स्पून मैंने तकरीबन हल्दी ली है। और ये है वो सरसों के जो बीज होते हैं उनका मैंने पाउडर बना के रखा हुआ है और ये मैं फ़िश में ज़रूर डालती हूँ कि इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और ये हमारी तकरीबन 1.5 पाव दही है। इसमें जो रेसिपी मेरी है उसमें मैं पहले मतलब सालन बनाने के लिए पहले मैं फ़िश को आटा लगा के फ्राई करती हूँ। तो ये देखें आप ज़रा ये, और इतना फ्राई नहीं करना, बस गोल्डन ब्राउन सी हो जाए फ़िश। आटा लगाने से ये होता है कि फ़िश चिपकती नहीं है। ये हमारी फ़िश, इसको अब हम गोल्डन ब्राउन होने देंगे, फिर उसको हम जब निकाल हो जाएगी मैं आपको दिखाऊंगी। और इसको अब मैं निकाल देती हूँ एक एक करके। ये सालन की फ़िश है, सालन बनाना है इसका, इसलिए मैंने इसमें कोई और मसाला नहीं लगाया सिवाय हल्का सा नमक और आटा लगा के इसको मैंने फ्राई किया है। तो ये हमारी तकरीबन हो चुकी है। बाकी की भी मैं इसी तरह कर लूँगी, फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने पकानी किस तरह। चलें अब हम शुरू करते हैं फ़िश का सालन बनाने के लिए। तो इसके लिए मैं यही ऑयल जो है ये, ताकि ये ज़ाया ना हो, मैं इसी में इसको मसाला भूनने के लिए यही तेल यूज़ कर लूँगी।
अब हम इसमें ये डालेंगे मेथी दाना। सबसे पहले मेथी दाना, जब ये लाइट ब्राउन हो जाएगा तो इसमें हम फिर ये लहसुन और प्याज का पेस्ट डाल देंगे। हमारा मेथी दाना जो है ब्राउन हो चुका है, जलाना नहीं है इसे। और फिर ये हम पेस्ट इसका डाल देंगे। अब इसमें हम बाकी मसाले ऐड कर देंगे। ये है हमारा पिसा हुआ धनिया, ये है गरम मसाला, ये है मिर्चें, ये हल्दी। नमक मैंने अभी थोड़ा ही इसमें ऐड किया है, अगर ज़्यादा हो जाए तो फिर उसका तो कोई इलाज नहीं है, अगर कम होगा तो फिर हम दोबारा डाल लेंगे। और इसमें मैं डालूँगी, और इसमें अब मैं डालूँगी ये जो मैंने आपको सरसों के जो बीज हैं उनका पिसा हुआ मैंने इसका पाउडर बना लिया है। ये लाजमी मैं कम से कम 1 चम्मच फुल करके इसमें डालती हूँ। अभी मैं इसे अच्छी तरह से भूनेंगे। जब मसाला हमारा अच्छी तरह भून जाएगा तो उसमें हम फिर दही ऐड कर देंगे। ये मसाला हमारा तकरीबन भून चुका है, तो अब मैं मसाला भूनने के बाद क्योंकि इसमें दही डालनी है तो अब मैं दही इसमें ऐड करती हूँ। दही ऐड करके फिर मैंने इसको तकरीबन 10 मिनट के लिए भूनना है ताकि दही की जो स्मेल है वो ख़त्म हो जाए और मसाला और मज़ीद अच्छी तरह से भुन जाए दही के साथ। चलिए, अब दही डालने के बाद भी हमारा मसाला अच्छी तरह भुन चुका है और ये देखें ऑयल ऊपर आ गया। अब हम इसमें डालेंगे पानी। जितना हमने शोरबा रखना है उसके हिसाब से हम इसमें पानी ऐड करेंगे।
क्योंकि शोरबे ने ज़रा पकना होता है तो फिर उसके बाद वो गाढ़ा हो जाता है, फ़िश डालने के बाद भी गाढ़ा होता है। इसमें थोड़ा सा पानी मैं और ऐड करूँगी। अब ये उबल जाएगा अच्छी तरह से। जब उबलेगा फिर इसमें जो मैंने फ़िश फ्राई की हुई है वो इसमें ऐड करके सिर्फ 2 मिनट के लिए इसको पकाऊंगी। फ़िश का सालन हमारा तैयार हो चुका है, पक चुका है। 10 मिनट के लिए मैंने इसमें पानी डाल के बॉईल किया इसको। अब इसमें मैं उबलते हुए में ही मैं इसमें फ़िश ऐड करूँगी। अब इसको हम 2-3 मिनट के लिए बॉयल आने दें इसमें। फिर ये फ़िश का जो सालन है वो मतलब बिल्कुल उसमें फ़िश में भी मिक्स हो जाए। तो उसके बाद फिर मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। चलें, देखिए हमारी फ़िश बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब इसको हम डिश आउट करते हैं। अब ये मैंने हमारी फ़िश का सालन तैयार हो चुका है, बहुत मज़ेदार ये बना है। अब मैंने इसे डिश आउट कर दिया है। तो आप लोग ज़रूर बनाएं। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करें और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ दोबारा हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।